मास के शुक्ल पक्ष में और एक सावन मास के शुक्ल पक्ष में। श्री हरि की कृपा से इस व्रत को रखने से या पुत्रदा एकादशी के नियमों का पालन करने से संतान सुख की प्राप्ति होती है और जो लोग पुत्र प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें पुत्र का सुख भी प्राप्त होता है। एकादशी का व्रत भगवान श्री हरि को समर्पित होता है और एकादशी के दिन चावल का और अन्न का त्याग किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि जो भी दंपति इस व्रत को पूरे विधि विधान और श्रद्धा के साथ रखता है उन्हें संतान सुख अवश्य मिलता है और इस व्रत को रखने से सभी पापों का भी नाश हो जाता है और अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान श्री हरि की पूजा पीले फल और पीले फूलों के साथ तुलसी दल से की जाती है। श्री हरि को इस दिन तुलसी दलों का भोग अवश्य लगाना चाहिए। श्री पद्म पुराण के अनुसार द्वापर युग में महिष्मतीपुरी का राजा महिजीत बड़ा ही शांतिप्रिय और धर्मप्रिय था, लेकिन उसका कोई पुत्र नहीं था। राजा के शुभचिंतकों ने ये बात महामुनि लोमश को बताई। महामुनि ने बताया कि राजा ने अपने पिछले जन्म में कुछ अत्याचार किए हैं। एक बार एकादशी के दिन दोपहर के समय वह एक जलाशय पर पहुंचे, जहां पर उस समय एक प्यासी गाय पानी पी रही थी। प्यासी गाय को पानी पीते देखकर उन्होंने उसे रोक दिया और खुद उसे हटाकर पानी पीने लगे। राजा का ऐसा करना धर्म के सर्वथा विपरीत था। पूर्व जन्म के कुछ पुण्य कर्मों के कारण वे अगले जन्म में राजा तो बने, लेकिन उस एक पाप के कारण अब तक संतान विहीन है। महामुनि ने आगे बताया कि अगर राजा के सभी शुभचिंतक श्रावण शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को विधि पूर्वक उपवास करें और उसका पुण्य राजा को दान में दे दें तो उन्हें अवश्य ही संतान की प्राप्ति होगी। तब महर्षि के कहने पर प्रजा के साथ साथ राजा ने भी ये व्रत रखा। कुछ ही महीनों के बाद इस व्रत के प्रभाव से रानी ने एक स्वस्थ पुत्र को जन्म दिया। मान्यता है कि तभी से इस एकादशी को श्रावण पुत्रदा एकादशी कहा जाने लगा।